shark tank में एक कंपनी आई थी जिसका नाम है theka coffee, जो कि फ्रेशली ब्रूड और प्रीमियम कॉफी बेचते हैं बियर बॉटल्स में, और वो भी एक अफोर्डेबल प्राइस में। shark tank में तो उन्हें डील नहीं मिली, लेकिन shark tank के बाहर उन्हें funding भी मिली है और उन्होंने पार्टनरशिप भी करी है बहुत बड़े ब्रांड्स के साथ। लेकिन वो बताने से पहले मैं आपको Bhupinder Madaan, जो कि फाउंडर हैं theka coffee के, उनकी थोड़ी सी बैकग्राउंड स्टोरी के बारे में बताना चाहता हूं क्योंकि वो बहुत इंटरेस्टिंग है। Bhupinder Madaan अहमदाबाद से हैं और 14 इयर्स की एज में उन्होंने अपनी बिजनेस जर्नी, या आप बोल सकते हैं एंटरप्रेन्योरशिप जर्नी, स्टार्ट कर दी थी। स्कूल के बाद टू आवर्स के लिए वो पैम्पलेट्स बेचा करते थे लोकल बिजनेसमैन और शॉपकीपर्स के लिए, और उससे वो हर दिन टू हंड्रेड रुपीज कमाया करते थे। तो ऑब्वियसली बहुत ही यंग एज से उन्हें पैसे कमाने का और बिजनेस करने का एक जुनून था। आप 14 इयर्स की एज में क्या कर रहे थे मुझे कमेंट्स में बताना। और उन्होंने अपनी क्लास इलेवेंथ और twelfth as an external student करी है, जिसको हम बोलते हैं कि हाँ ओपन स्कूल से पढ़े थे, वो सिर्फ एग्जाम देने के लिए स्कूल जाते थे और बाकी टाइम वो सिर्फ बिजनेस करते थे। उनका घर दिल्ली में भी था और जब भी वो अहमदाबाद से दिल्ली जाते थे तो वहां पे देखते थे कि बहुत सारे स्ट्रीट वेंडर्स हैं जो कि मोमोज बेच रहे हैं, लेकिन अहमदाबाद में उस टाइम पे मोमोज की इतनी हाइप नहीं थी और वहीं पे उन्हें एक मार्केट गैप दिखा और उन्होंने अहमदाबाद आके अपना एक मोमो बिजनेस स्टार्ट किया। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि वो सिर्फ 15 इयर्स के थे जब उन्होंने पहली बार अपना मोमो स्टॉल लगाया और अगले दो साल में उन्होंने तीन नए मोमो स्टॉल्स खोल लिए थे अहमदाबाद में ही। उसके साथ साथ उनको एक कंपनी के कैंटीन कमेटी से भी ऑफर आता है कि वो उनकी कैंटीन में नॉर्थ इंडियन फूड को इंट्रोड्यूस करें, और वहां पे उन्होंने हैप्पी आवर्स नाम से एक रेस्टोरेंट खोला और परांठे बेचना शुरू किया। सो एक टाइम था जब Bhupinder Madaan साइमल्टेनियसली दो बिजनेसेस चला रहे थे, एक मोमो का बिजनेस और एक परांठे का बिजनेस, और उसमें वो per day three to four thousand rupees की सेल्स कर रहे थे। और वो वो टाइम था जब उन्होंने कॉलेज से ड्रॉप आउट कर लिया और फुल टाइम बिजनेस स्टार्ट कर लिया। So food and beverage industry के बाद वो आईटी कंपनीज में भी घुसे on the business development side, यानी वो आईटी कंपनीज के लिए जो कि ऐप डेवलपमेंट करती थी उनके लिए सेल्स का काम करते थे, और वो भी उनका अच्छा चल रहा था, लेकिन उसमें उतनी ज्यादा ग्रोथ नहीं थी, तो इसलिए वो वापस अपने फूड एंड बेवरेज वाले एरिया में आते हैं और रिसर्च करना शुरू करते हैं। सो Bhupinder Madaan को खुद प्रीमियम कॉफीज पीना बहुत ज्यादा पसंद था, जैसे कि स्टारबक्स की कॉफी, सीसीडी की कॉफी, बरिस्ता की कॉफी। लेकिन प्रॉब्लम सिर्फ एक थी कि ये कॉफीज बहुत ही ज्यादा एक्सपेंसिव होती है और इसे हर दिन पीना हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता है। और वहीं से उन्हें आइडिया आया कि कॉफी बिजनेस में कुछ करना चाहिए, और वहीं से theka coffee का कंसेप्ट भी शुरू हुआ। सो बात कर लेते हैं theka coffee के डिफरेंशिएटर्स के बारे में। ऐसे कौन से यूएसपीज हैं जो theka coffee को और कॉफी बिजनेसेस से अलग और बेटर बनाती हैं? सो, सबसे पहला डिफरेंशिएटर है कि वो प्रीमियम कॉफी को, जैसे कि 100% अरेबियन कॉफी, उन कॉफीज को बहुत ही अफोर्डेबल प्राइसेस में बेच रहे हैं। अगर आपको सेम कॉफी स्टारबक्स या सीसीडी में पीनी हो तो 350 स्टार्टिंग रेंज होती है, लेकिन ये अपने कॉफीज को सिर्फ 100 रुपीज में बेच रहे हैं। तो ये प्रीमियम कॉफीज को अफोर्डेबल प्राइसेस में बेच रहे हैं। ये है पहला डिफरेंशिएटर। सो दूसरा मेन डिफरेंशिएटर जो मुझे इनका लगा वो है इनकी ब्रांडिंग। अगर आप इनके ब्रांड के नेम को देख लो, या तो आप इनके कार्ट के डिजाइन को देख लो, या तो ये कैसे कॉफीज को सर्व कर रहे हैं बियर बॉटल्स में, आप उसको देख लो, ये सब बहुत ही ज्यादा यूनिक है। तो इन्होंने ब्रांडिंग पे बहुत ज्यादा ध्यान दिया है ताकि लोगों से ये कनेक्ट कर पाए।
सो, आप जब किसी कैफे में जाते हो जैसे कि स्टारबक्स या सीसीडी, तो आप वहां पे जब मेन्यू देखते हो तो वहां पे कॉफीज होती हैं जैसे कि कैपेचिनो, लाटे और और भी बहुत सारे नाम होते हैं जो कि समटाइम्स प्रोनाउंस करने के लिए भी डिफिकल्ट होते हैं। और अगर आप Theka coffee के मेन्यू को देखोगे तो उसमें आपको कॉफीज मिलेंगी जैसे कि देसी संतरा, नटखट, चॉकलेटी पटोला, अंग्रेजी थर्रा, काला गोरा, बेरी पिया और इसी तरह के बहुत इंटरेस्टिंग नाम दिए हैं उन्होंने अपने कॉफीज को। सो यही कुछ रीजंस होते हैं जिसकी वजह से लोग ब्रांड के साथ कनेक्ट कर पाते हैं और इसीलिए मुझे इनकी ब्रांडिंग बहुत ज्यादा पसंद आई। तो ये तो बात होगी इनके प्रोडक्ट यूएसपीज की। अब देखते हैं उनकी ग्रोथ कैसे हुई 2017 में लॉन्च करने के बाद। उन्होंने शुरू किया था एक स्ट्रीट से एक कार्ट खोल के और अगले दो साल में उन्होंने फ्रेंचाइज मॉडल को अडॉप्ट कर लिया और टोटल 14 से ज्यादा आउटलेट्स खोल दिए। और सिर्फ अहमदाबाद में ही नहीं, उन्होंने अपने कार्ट्स खोल दिए पुणे में, जयपुर में, राजकोट में, भावानगर में, बड़ौदा में, आनंद में और और भी कुछ जगहों में। अब इन्होंने जितने भी अपने ये कार्ट्स खोले थे वो हाई एंड स्ट्रीट्स में खोले थे और मॉल्स में खोले थे और वो अपने सभी आउटलेट्स को मिला के एक मंथ में थ्री लाख रुपीस की सेल्स कर रहे थे, यानी ईयरली वो अराउंड 36 लाख रुपीस का बिजनेस कर रहे थे। लेकिन उनका ये बिजनेस ग्रो नहीं कर पाया, इनफैक्ट खत्म हो गया और उसका रीजन कोविड। अब आपको पता है उनके जितने भी आउटलेट्स थे वो हाई एंड जगह थे जैसे कि मॉल्स में। तो लॉकडाउन लग चुका था और बिजनेस जीरो था और धीरे धीरे उनका कैश बर्न होने लगा। सो अब उनका बिजनेस तो जीरो हो रहा था, लेकिन उनको और जो ऑपरेशनल कॉस्ट थी वो चुकानी पड़ रही थी, जैसे कि मॉल्स में जो उनके आउटलेट्स थे उनका रेंट देना पड़ रहा था। तो 1.5 लाख रुपीस के अराउंड उनका खर्चा आ रहा, जबकि उनकी जो सेल्स थी वो जीरो थी। सो इसी वजह से कंपनी डेट में जाने लग गई और भूपेंद्र को 14 के 14 आउटलेट्स को बंद करना पड़ा। लेकिन उन्होंने बिल्कुल गिव अप नहीं किया और फर्स्ट वेव खत्म होने के बाद उन्होंने अपना बिजनेस फिर से स्क्रैच से शुरू किया। पुराना डेट चुकाने के लिए और नया बिजनेस स्टार्ट करने के लिए उन्हें अपनी कार भी बेचनी पड़ी। सो उन्होंने अपनी कार्ट उसी स्ट्रीट पे लगाई जहां से Theka coffee की शुरुआत हुई थी और फर्स्ट डे पे उन्होंने अराउंड सेवन और एट बॉटल्स की सेल्स करी थी। बट धीरे धीरे सेल्स बढ़ने लगी और वो दिन में around two thousand to three thousand rupees की सेल्स करने लग गए। और 2022 में वो shark tank भी पहुंच गए। वहां पे उनको डील तो नहीं मिली और उसका रीजन बेसिकली यही था कि शार्क्स को लग रहा था कि उन्हें एफएमसीजी प्रोडक्ट की तरफ जाना चाहिए जिसकी शेल्फ लाइफ ज्यादा हो, क्योंकि Theka coffee freshly brewed coffee है, उसकी shelf life two to three days ही थी। तो उनका कहना था कि इसमें एक्सपेंशन के चांसेस थोड़े से कम हैं। अब shark tank में उन्हें डील तो नहीं मिली, लेकिन फेम बहुत ज्यादा मिली और shark tank से बाहर आते ही उन्हें फंडिंग भी मिल गई। उन्होंने रेज किए पूरे 2.5 crore rupees Dubai based VC firm से, जिसका नाम है Zenith multi trading. And not just that, उन्हें और भी बहुत ज्यादा कोलैबोरेशन अपॉर्चुनिटीज मिल रही हैं। अभी रिसेंटली Microsoft ने उन्हें रीच आउट किया था कि वो उनके बेंगलोर वाले कैंपस में अपने कार्ट को ऑपरेट करें। एंड रिलायंस ने भी Theka coffee को अप्रोच किया था एक बिजनेस टाई अप के लिए और जल्दी ही ठेका अपने कार्ट्स खोलने वाला है Reliance retail stores Mumbai में। सो अभी टेस्टिंग होगी सिर्फ 10 रिटेल स्टोर्स के साथ एंड ऑब्वियसली अगर बिजनेस अच्छा चलता है तो आपको Theka coffee और ज्यादा Reliance retail stores में देखने को जरूर मिलेगा। और भूपेंद्र नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर के लिए गाइडेंस दे रहे हैं कि वो अपना बिजनेस क्लोज करेंगे 100 करोड़ रेवेन्यू के साथ और वो एक और प्रोडक्ट को भी लॉन्च करने वाले हैं जो कि है आइस टी, लेकिन ये एक एफएमसीजी प्रोडक्ट होगा जिसकी शेल्फ लाइफ ज्यादा होगी। सो ये थी स्टोरी और अपडेट्स Theka coffee की, जो मुझे तो पर्सनली बहुत ज्यादा इंस्पायरिंग और मोटिवेटिंग लगी। इतने सारे चैलेंजेस के बाद भी उन्होंने गिव अप नहीं किया और अपने बिजनेस में मेहनत करते रहे। आपको इस स्टोरी से क्या लेसन्स मिले मुझे कमेंट्स में बताना और अगर वीडियो अच्छा लगा तो सपोर्ट दिखाना, like share and subscribe. See you next time.